सब पढ़ तो लेते हैं बट याद नहीं रहता। यस, हर स्टूडेंट की ये कॉमन प्रॉब्लम है कि मैम पढ़ तो लेते हैं बट याद नहीं रहता। मैं जब स्टूडेंट थी तो मुझे भी यही प्रॉब्लम था कि मैं पढ़ तो लेती थी बट याद नहीं रहता था। सो फ्रेंड्स, आप स्टूडेंट हो तो आप बहुत ही सही जगह पे आए हो। ये वीडियो आपके लिए है। सो, अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें एंड इस वीडियो को लाइक एम रखते हैं वन थाउजेंड लाइक्स, सो लाइक करना ना भूले। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको स्पेशल थ्री ट्रिक्स बताऊंगी how to remember quickly for long time, यानी कि स्मार्ट वर्क करके याद कैसे रखें। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको ये थ्री ट्रिक सुननी भी है और आपकी लाइफ में यानी कि आपकी पढ़ाई में उसको अप्लाई भी करना है। So friends, let's get started. Video को एंड तक जरूर देखें। So let's go to the first trick. First trick is use visual aids. Friends, इसका मतलब ये है कि कोई चीज़ है यानी कि कोई कॉन्सेप्ट है, कोई टॉपिक है जो आपके लिए बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, आपको याद नहीं रहता, तो वो चीज़ आपको याद रखने में बहुत ही दिक्कत आती होगी। तो फ्रेंड्स, आप क्या करोगे, विजुअल एड्स का यूज़ करो, यानी कि कोई पिक्चर बनाओ, कोई डायग्राम चार्ट ऐसा कुछ बनाओ, यानी कि अगर आप वो डायग्राम या फिर कोई वो पिक्चर देख लेते हो तो आपको उसका पूरा आंसर, पूरा उसका कॉन्सेप्ट आपको माइंड में रिमाइंड हो जाएगा। ये क्वेश्चन में ये आंसर आएगा, ये कॉन्सेप्ट में ये है, तो आपको वो डायग्राम देख के आपको पूरा क्रक्स याद आ जाना चाहिए कि यस, ये कॉन्सेप्ट में ये था। So friends, try to use visual aids, वो आपको बहुत ही बेनिफिट करेगा। कोई चीज़ जो आपने इमेज में देखी है और कोई चीज़ जो आपने कहीं पे लिखी है और पढ़ी है, तो इन दोनों में से आप बताओ कि आपको कौन सी चीज़ ज़्यादा याद रहेगी, जो चीज़ इमेज में थी। फ्रेंड्स, इसका बेस्ट एग्जाम्पल मैं दूँ तो एडवर्टाइजमेंट। फ्रेंड्स, आप टीवी पे, मोबाइल पे कोई भी एडवर्टाइजमेंट देखते हो तो आपको तुरंत ही याद रह जाता है, क्योंकि उसमें बहुत ही एनिमेशन, वीएफएक्स इफेक्ट वो बहुत ही अच्छी तरीके से कलरफुल इमेजेस डाल के बनाते हैं। सो वो हमें क्विकली याद रह जाता है। So friends, use visual aids. Now move ahead to second trick, that is associate new thing with old thing. Friends, इसका मतलब ये है कि अगर आप कोई नई चीज़ पढ़ते हो, कोई नया टॉपिक है या फिर कोई नया ही सब्जेक्ट है कि अगर नेक्स्ट स्टैंडर्ड में अगर कोई नया सब्जेक्ट आया जो आपके प्रीवियस स्टैंडर्ड में नहीं था, या फिर ऐसा कोई कॉन्सेप्ट है जो आपने पहले कहीं नहीं पढ़ा, वो आपके लिए टोटल ही न्यू है, तो आप क्या करोगे?
फ्रेंड्स, उसको आप ओल्ड चीज़ से कनेक्ट करो, यानी कि कोई चीज़ है ओल्ड जो आपने ऑलरेडी लर्न की हुई है, आपको याद है, आपने पढ़ी हुई है। So try to integrate, correlate करो इसको। नई चीज़ है उसको ओल्ड चीज़ के साथ इंटीग्रेट करने का ट्राई करो, रिलेट करने का ट्राई करो, ताकि वो आपको जल्दी से याद रह जाए। सो आपको नई चीज़ ज़्यादा देर तक नई ना लगे। सो फ्रेंड्स, ओल्ड चीज़ जो आपको बहुत ही जल्दी याद रह जाती है, सो उसी के साथ न्यू चीज़ को रिलेट करो, न्यू कॉन्सेप्ट को रिलेट करो, ताकि आपको क्विकली याद रह जाए। यानी कि जब आप वो कॉन्सेप्ट पढ़ो तो आपको एक कॉन्सेप्ट नहीं, उसके साथ दो कॉन्सेप्ट याद हो जाए। So friends, integrate new thing with the old thing. Now last and third trick is use flash cards. Yes friends, आप में से कई लोगों को पता होगा फ्लैश कार्ड का मतलब, बट कई लोगों को नहीं भी पता होगा, उनको मैं बता दूं फ्लैश कार्ड यानी कि चीट्स। फ्रेंड्स, आपको पता होगा कि मार्केट में भी मिलती है, वो कलरफुल चीट्स होती है, बहुत ही छोटा पेपर होता है। आप लोग में भी यूज़ भी कर रहे होगे कि आपके स्टडी table में आप स्टिकी नोट की तरह चिपका देते होंगे और उसमें जो भी आपको लिखना है या फिर ऐसी चीज़ जो आपको रोज़ रूटीन में यूज़फुल होती है, रोज़ आपको पढ़नी होती है, तो आप वो स्टिकी नोट पे चिपका देते हो। यस फ्रेंड्स, मैं उसकी बात करती हूँ। आप फ्लैश कार्ड का यूज़ करो, यानी कि कोई कॉन्सेप्ट है, कोई बड़ा क्वेश्चन है जो आपको याद नहीं रहता है, तो आप फ्लैश कार्ड में लिख दो। अभी फ्लैश कार्ड में आपको ऐसे लिखना है, बहुत ही स्मॉल सेंटेंस में और बहुत ही स्मॉल words का यूज़ करके लिखना है कि आप वो words और वो सेंटेंस आप पढ़ो तो आपको वो पूरा कॉन्सेप्ट विजुअलाइज हो जाना चाहिए कि यस, इसमें ये ये कॉन्सेप्ट आते हैं, ये कॉन्सेप्ट में ये ये पॉइंट्स आते हैं। बहुत ही कम वर्ड में, और आपको वो की words लिखने हैं फ्लैश कार्ड में। सो फ्रेंड्स, आप फ्लैश कार्ड का यूज़ करो और उसको अपने साथ भी कैरी करो। यानी कि फॉर एग्जांपल आप कहीं ट्रैवलिंग कर रहे हो या फिर ऐसा कोई भी time है, बैंक में गए, कोई भी अगर मैं बोलूँ कि जिसमें वेटिंग पीरियड होता है, आपको बैठा रहना होता है, वेट करना होता है, तो आप ये स्टिकी नोट का यूज़ कर सकते हो। सो फ्लैश कार्ड कैरी करना वो इतना डिफिकल्ट बात नहीं है, आप अपने पॉकेट में easily कैरी कर सकते हो। फ्रेंड्स यस, आज इंटरनेट पे भी बहुत ही easily अवेलेबल है फ्लैश कार्ड। सो आपको फिजिकली कैरी करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप अपने मोबाइल में से, इंटरनेट में से डाउनलोड कर लो और इसमें से लिख लो। आप मोबाइल तो आप अपने पास रखते ही हो, सो वहाँ से भी आप easily read कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको थ्री स्पेशल ट्रिक बताई, पढ़ी हुई चीज़ क्विकली याद कैसे रखें, वो भी long time के लिए। So first trick is use visual aids. Second one is associate new thing with the old thing. And third one is use flash cards.
सो फ्रेंड्स, आपको ये तीनों ट्रिक सिर्फ सुनना नहीं है, यस, आपको अब इम्प्लीमेंट भी करना है, इसका एग्जीक्यूशन भी करना है आपकी स्टडी में। So all the very best and मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपकी स्टडी में आपने तीनों में से कोई एक या फिर तीनों ट्रिक यूज़ की या फिर नहीं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। सो चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे एंड लाइक एम आपको पता ही है वन थाउजेंड, सो लाइक ज़रूर कर दे and thank you so much. जय हिंद।